तेरे चेहरे में वो जादू है, बिन डोर खींचा जाता हूँ, जाना होता है और कहीं तेरी ओर चलाता हूँ, तेरी ओर चलाता हूँ। तो चलिए अब हम सवाल सवाल के पास में आते हैं। जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपकी अपनी इस YouTube channel Rajdhani family में। मैं बिहारी सर लेकर आया हूं संस्कृत का सब्जेक्टिव क्वेश्चन को। तो आइए बिना समय को गवाए हुए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। देखिएगा, संस्कृत में आपके 16 नंबर का सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाता है जि, जिसे हम आज देखेंगे। तो आइए हम लोग प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, देखते हैं पहला प्रश्न को। पहला प्रश्न आपका कह रहा है, सिख संप्रदाय के लोगों के लिए पटना क्यों महत्वपूर्ण था? सिख संप्रदाय के जो लोग थे उनके लिए आखिर में पटना क्यों महत्वपूर्ण था? तो आइए हम लोग उत्तर को देखते हैं। कह रहा है क्या, सिख धर्म के लोगों के लिए पटना में अनेक पूजनीय स्थान है। सिख धर्म के जो लोग होते हैं उनके लिए पटना में बहुत ही पूजनीय स्थान है। देखिए, उनमें से सबसे प्रसिद्ध सिखों के दसवें गुरु, आप लोग सभी लोग जानते हैं सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह जी थे, ठीक है। करा उनका जन्म स्थान कहाँ है? पटना में ही है। देखिए, सिख गुरु, सिख, सिख में जो प्रथम गुरु थे गुरु नानक जी थे, और सिख गुरु के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह है। तो पटना में ही गुरु गोविंद सिंह का जन्म स्थान है। करा कि यह स्थान पटना साहिब में है। देखिए, यह जो गुरु गोविंद सिंह का जन्म स्थान है वो कहाँ है? तो पटना में। पटना साहिब एक जगह का नाम है जहाँ यह स्थान है। करा यहाँ हर वर्ष प्रकाश उत्सव मनाया जाता है। यहाँ हर वर्ष कौन सा उत्सव? तो प्रकाश उत्सव मनाया जाता है, जिसमें लाखों लोग भाग लेते हैं एवं उनका आशीर्वाद प्राप्त करते हैं, ठीक है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखिएगा आपका दूसरा प्रश्न क्या कह रहा है। देखिएगा दूसरा प्रश्न कह रहा है, पाटलिपुत्र को शिक्षा का प्राचीन केंद्र क्यों माना गया? आखिर पट, जो पाटलिपुत्र था यानी पटना, उसको शिक्षा का प्राचीन केंद्र क्यों माना गया? तो आइए हम लोग उत्तर की ओर देखते हैं। कह रहा राजशेखर राजशेखर ने अपनी पुस्तक काव्य मीमांसा में, राजशेखर जो थे उन्होंने अपनी पुस्तक, राजशेखर एक पुस्तक लिखे थे जिनका नाम काव्य मीमांसा था। तो कह रहा राजशेखर ने अपनी पुस्तक काव्य मीमांसा में यह लिखा है कि पाटलिपुत्र ही शिक्षा का प्राचीन केंद्र था। उन्होंने अपनी पुस्तक काव्य मीमांसा में लिखा है कि पाटलिपुत्र जो ही था शिक्षा का प्राचीन केंद्र था। यहाँ संस्कृत के अनेक विद्वान थे, यहाँ संस्कृत के अनेक विद्वान थे, जैसे पाणिनि, पिंगल, ये पिंगल है, ठीक है, इसको पिंगल, यहाँ थोड़ा सा मिस्टेक है, पिंगल है, वारुचि है तथा पतंजलि आदि विद्वानों ने परीक्षा पाटलिपुत्र में ही आकर यहाँ पर अपनी परीक्षा ली गई थी, मतलब यहाँ से उन्होंने परीक्षा पास की थी, ठीक है। आगे प्रश्न की ओर हम बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका कह रहा है तीन नंबर, भगवान बुद्ध ने पाटलिपुत्र के बारे में क्या कहा है? देखिएगा, भगवान बुद्ध ने पाटलिपुत्र के बारे में आखिर यानी पटना के बारे में भगवान बुद्ध का क्या कहना था, उनका क्या मत था? तो आइए हम लोग देखते हैं। कह रहा भगवान बुद्ध प्राचीन काल में अनेक बार पाटली गांव आए थे। देखिए, सबसे पहले पाट, पटना का जो नाम था सबसे पहले पुष्पुर था, ठीक है, उसके बाद कुसुमपुर आया, फिर पाटली आया, ठीक है, पाटली गांव आया, फिर पाटलिपुत्र आया और अब जाके हम लोग पटना में, पटना कहते हैं उसे। तो देखिए कह रहा है कि बुद्ध जो थे प्राचीन काल में अनेक बार पाटली गांव आए थे। यहाँ आकर वे इस गांव के महत्व को बढ़ाया और यहाँ पर इस गांव में आकर भगवान बुद्ध इस गांव के महत्व को बढ़ाएं और भविष्यवाणी की थी कि यह गांव एक दिन महानगर होगा। महात्मा बुद्ध, महात्मा बुद्ध ही जो थे उन्होंने यहाँ कर यहाँ पर भविष्यवाणी की थी कि यह जो पाटली गांव है एक दिन आगे चलकर महानगर हो जाएगा, ठीक है। परंतु नगर एक और साथ ही साथ चेतावनी भी दी थी कि यह जो नगर होगा यह आग, पानी और युद्ध के भय से सदा बना रहेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग चौथे प्रश्न की ओर। करा चंद्रगुप्त के काल में पाटलिपुत्र कैसा नगर था, यानी चंद्रगुप्त का जो काल था उस समय पाटलिपुत्र कैसा नगर था। तो देखिएगा करा चंद्रगुप्त के काल में यह एक अति सुंदर सुप्रसिद्ध यानी सुंदर एवं प्रसिद्ध नगर था। कैसा नगर था? सुप्रसिद्ध सुंदर नगर था। यहाँ की सुरक्षा व्यवस्था काफी मजबूत थी, यहाँ की जो सुरक्षा व्यवस्था थी काफी मजबूत थी। अशोक के समय में, अशोक का जब एक शासन काल चल रहा था, कर अशोक के समय में इसकी प्रसिद्धि दूर दूर तक फैल गई थी, इसकी जो प्रसिद्धि थी दूर दूर तक फैल गई थी। कह रहा है क्या, यह एक अति महत्वपूर्ण नगर था। पाटली जो पाटलिपुत्र था यह एक अति महत्वपूर्ण नगर था, ठीक है। इसकी गाथा वेदों में है, इसकी गाथा जो है वेदों में भी गाया गया है, ठीक है। चलिए हम लोग बढ़ते हैं पांचवें क्वेश्चन की ओर। देखिएगा पांचवा प्रश्न का है आपका, प्राचीन संस्कृत ग्रंथों में पाटलिपुत्र की ख्याति किस रूप में है, इससे कुछ नाम भी लिखे। अभी हमने आपको बताया था, करा प्राचीन संस्कृत यानी जो पुराने संस्कृत उसके ग्रंथों में पाटलिपुत्र की ख्याति, ख्याति का मतलब उसका जो मेन अर्थ होता है समझिए उसके बारे में, ख्याति उसके बारे में तो कह रहा है कि ख्याति किस रूप में है और इसके कुछ नाम को भी लिखे। तो देखते हैं इसका उत्तर को हम लोग। कह रहा प्राचीन ग्रंथों, प्राचीन ग्रंथों या पुराणों में पाटलिपुत्र का स्पष्ट वर्णन है। पहले इसका नाम पुष्पुर था, कुसुमपुर था, फिर पाटलिग्राम हुआ, फिर पाटलिग्राम हुआ और अब जाके पटना है, ठीक है। गुप्त काल में यहाँ कौमुदी महोत्सव मनाया जाता था। देखिए यह क्वेश्चन जो आपका ऑब्जेक्टिव में हर बार पूछा जाता है, इसे ध्यान में रखिए। पूछा जाता है आपका कि कौमुदी महोत्सव जो है किस काल में मनाया जाता है, तो आपको ध्यान में रखना है गुप्त काल में मनाया जाता है। किस काल में मनाया जाता है? गुप्त काल में। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं छठे प्रश्न की ओर। तो देखिएगा आपका छठा प्रश्न क्या कह रहा है विद्यार्थी, पाटलिपुत्र नगर के वैभव का वर्णन करें। पाटलिपुत्र जो नगर है उसके वैभव का वर्णन करें। तो आइए हम लोग देखते हैं। कह रहा पाटलिपुत्र नगर अपने वैभव काल से ही अपनी परंपरा के लिए विख्यात रहा है, ठीक है। अनेक विदेशी यात्री इस नगर में आकर यहाँ भ्रमण और अध्ययन किए हैं, साथ ही साथ भ्रमण और अध्ययन करा। मेगास्थनीज, मेगास्थनीज ने अपनी पुस्तक, मेगास्थनीज ने लिखा है कि यह यहाँ की जो सुरक्षा व्यवस्था थी काफी मतलब काफी अच्छी थी, अति सुंदर थी। कवि राजशेखर, कवि राजशेखर की पुस्तक काव्य मीमांसा में भी इस बात को दर्शाया गया है। करा कवि राजशेखर एवं अन्य कई लोगों ने इस बात की पुष्टि की है कि यहाँ का गोलघर, संग्रहालय, जैविक उद्यान, गांधी मैदान एवं पटना साहिब काफी दर्शनीय योग्य है। क्या है? दर्शन यानी देखने लायक है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सात की ओर। चलिए देखिएगा क्वेश्चन नंबर सात में करा आलस कथा का क्या संदेश है। चलिए तो देखिएगा आलस कथा, आलस कथा देखिए इस कथा का सबसे बड़ा संदेश यह है कि चेंज कीजिए ना, कोई दीजिए।
चलिए तो हम लोग देख रहे थे कि आलस कथा, तो कह रहा आलस जो है मनुष्य का एक महान रोग है। आलस क्या है? मनुष्य का एक महान रोग है। कह रहा जीवन में विकास के लिए लोगों में, लोगों को कर्मठ होना चाहिए, कर्मठ होना चाहिए। अपने शरीर का सबसे महान शत्रु, आपके शरीर का जो है महान शत्रु आलस है। अगर आप अपने जीवन में आलस का त्याग नहीं कर पाते हैं तो आप कभी सक्सेसफुल इंसान नहीं बन पाइएगा, ठीक है। करा इसके केवल इस करा इससे केवल अपना ही नहीं बल्कि पूरे परिवार और समाज का नुकसान होता है। अगर आप आलसी रहेंगे तो इससे आपका ही नहीं बल्कि आपके परिवार और आपके समाज का भी नुकसान होता है। कर आलसी व्यक्ति निंदा का पात्र होता है, आलसी व्यक्ति जो होता है निंदा का पात्र होता है, ठीक है। चलिए हम लोग बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आठ में हम लोग देखते हैं, कह रहा है क्या, आलस कथा से हमें क्या शिक्षा मिलती है? आलस कथा से हमें क्या शिक्षा मिलती है? तो देखिएगा, कह रहा विद्यापति ने, विद्यापति देखिए मिथिला, मिथिला में एक, मिथिला में एक राजा थे विद्यापति, ठीक है। तो मिथिला में एक राजा थे विद्यापति, तो कह रहा विद्यापति ने आलसियों पर सीधा व्यंग किया था, व्यंग किया था। आलसी व्यक्ति हमेशा दया के पात्र होते हैं, आलसी व्यक्ति जो होते हैं वो हमेशा दया के पात्र होते हैं। कह रहा क्योंकि वे हर बात के लिए, क्योंकि देखिए वे समाज के सबसे गिरे हुए व्यक्ति माने जाते हैं। आलसी व्यक्ति जो होते हैं वो इस समाज के सबसे गिरे हुए व्यक्ति माने जाते हैं। साथ ही साथ कहता क्योंकि वे हर बात के लिए किसी दूसरे पर निर्भर रहते हैं, वो हर बात के लिए किसी दूसरे पर निर्भर रहते हैं। कह रहा उन्हें कभी भी सम्मान नहीं मिलता, जो भी आलसी होते हैं उन्हें कभी भी सम्मान नहीं मिलता है। कह रहा अतः हमें आलस्य नहीं करना चाहिए, अतः हमें अपने जीवन में आलस नहीं करना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर नौ में हम लोग आते हैं। करा संस्कार कितने हैं, संस्कार कितने हैं और कौन-कौन से हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नौ में हम लोग कह रहे हैं संस्कार कितने हैं और कौन-कौन से। तो देखिएगा संस्कार सोलह होते हैं। संस्कार कितना होते हैं? सोलह, यानी संस्कार सोलह होते हैं। कह रहा संस्कार सोलह होते हैं जिन, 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 जिसमें ज, तीन जन्म से पहले होते हैं। जन्म से जब बच्चा माँ के गर्भ में रहता उस समय तीन संस्कार होते हैं। करा उसके बाद शैशव, यानी शैशव जब बाल्य अवस्था में आता है बच्चा तो उसमें सै छह शैशव संस्कार होते हैं। कितने होते हैं? छह होते हैं। उसके बाद पांच शिक्षा संबंधी संस्कार है। पांच शिक्षा संबंधी जब बच्चा अपना नाम लिखना शुरू करता है और भी बहुत सारे, तो शिक्षा संबंधित कितने संस्कार है? पांच संस्कार है। उसके बाद एक विवाह एक विवाह संबंधी संस्कार होता है, एक विवाह संबंधित होता है और अंत में मानव सच्चा कहता है। उसके बाद देखिएगा अब मृत्यु के बाद उसके अंत में मानव जो होता है मृत्यु के बाद अंत्येष्टि अंत्येष्टि संस्कार होता है जिसमें लोगों को में दफनाया जाता है, जलाया जाता है और भी बहुत सारे ब्रह्मभोज एकादशी बहुत सारे जो होते हैं इसमें होते हैं, ठीक है। इसके प्रभाव से ही मानव सच्चा मानव बन पाता है, इसके प्रभाव से ही मानव जो होता है सच्चा मानव बन पाता है। हमें हर संस्कार का आदर करना चाहिए, ठीक है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं दसवें प्रश्न की ओर, बढ़ाइए आगे दसवां, चलिए ठीक है, बैक कीजिए थोड़ा सा।
चलिए हम लोग आते हैं दसवें प्रश्न की ओर। देखिएगा विद्यार्थी, दसवां प्रश्न में कह रहा है कर्मवीर कथा से हमें क्या शिक्षा मिलती है। देखिएगा कर्मवीर कथा, कर्मवीर कथा कह रहा है भिक्खन टोला। देखिएगा सबसे पहले आपका ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन आता है कि भिक्खन टोला किस राज्य में है, तो भिक्खन टोला अपने ही राज्य बिहार में है। भिक्खन टोला कहाँ है? अपने ही राज्य बिहार में। तो कह रहा है भिक्खन टोला गांव का रहने वाला राम प्रवेश राम, ठीक है, भिक्खन टोला गांव में रहने वाला राम प्रवेश राम बहुत ही गरीब और लाचार था, बहुत ही गरीब और लाचार था। उसके पास खाने तक की समस्या थी, उसके पास खाने की भी समस्या थी, पर उन पर उसका सोच ऊंचा था। शायद इसीलिए दलित समाज में जन्म जन्म लेने से जन्म लेने पर भी अपने परिश्रम के बल पर वह उच्च पद को प्राप्त कर लिया। यह समाज की सबसे बड़ी सीख है। देखिए विद्यार्थी, कोई भी गरीब अगर मेहनती होता है तो उसके लिए किसी भी पद को प्राप्त करना कोई बड़ी बात नहीं होती, ठीक है। आगे कह रहा है कि यह समाज की सबसे बड़ी सीख है, अतः हमें इस घटना से यही शिक्षा मिलती है कि मनुष्य जन्म से नहीं बल्कि कर्म से महान होता है। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह की ओर। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में कह रहा विद्यार्थी, स्वामी दयानंद समाज सुधार के लिए क्या क्या किए? स्वामी जो स्वामी दयानंद जो स्वामी दयानंद सरस्वती जो थे समाज में सुधार के लिए क्या क्या किए? तो देखिएगा कह रहा गुजरात के टंकारा गांव में स्वामी विवेकानंद स्वामी स्वामी सॉरी दयानंद जो थे सरस्वती, उनका जन्म गुजरात के टंकारा गांव में हुआ था। करा जन्म करा कि गांव में जन्मे दयानंद सरस्वती ने समाज कल्याण के लिए अनेक कार्य किए। इन्होंने बहुत सारे समाज कल्याण के लिए अनेक कार्य किए। उन्होंने समाज में फैले तमाम कुरीतियों, मतलब समाज में जो फैला कुछ तमाम कुरीतियां माने बुराइयां जो थी उनको समाप्त किया, दूर किया। जिस प्रकार में जैसे में बाल विवाह, बाल विवाह जो था उस समय का प्रचलित था, उसने उन्होंने इस समाज में कुरीतियों को इसमें हटाने का प्रयास किया। विधवा, विधवा विवाह, विधवा को विवाह करने का पहले आदेश नहीं दिया जाता था, वो भी इन्होंने शुरुआत किए थे। छुआछूत जैसी सामाजिक समस्याओं का समाधान किया। डीएवी नामक विश्वविद्यालय की स्थापना की किए जो आज बहुत सभी छोटे छोटे बड़े बड़े शहरों में यह प्रसिद्ध है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह में कह रहा विद्यार्थी, बाघ ने पथिक को क्या उपदेश दिया? जो बाघ है देखिए आपका मृग व्याघ्र जो है उसका देखिए चैप्टर है, ठीक है। कह रहा बाघ ने पथिक को क्या उपदेश दिया? तो देखिएगा कह रहा है कि बाघ ने पथिक को समझाया कि मैं अपनी जवानी में बहुत ही अन्यायी था। बाघ जो बूढ़ा बाघ है अब कह रहा है कि मैं अपनी जवानी में काफी अन्यायी था, ठीक है, अनेक गौ और मनुष्यों का वध किया। मैं जो बाघ बूढ़ा बाघ समझा रहा है, पथ जो राहगीर आ रहा था रास्ते से, उसको बूढ़ा बाघ समझा रहा है कि मैं अपनी जवानी में काफ़ी क्रूर था, मतलब काफ़ी बदमाश था, काफ़ी क्या कहता अन्यायी था। अनेक गौ और मनुष्यों का वध किया जिससे हमारे पत्नी और पुत्र की मृत्यु हो गई है। मैं वंशहीन हो गया, मतलब मेरे वंश में कोई नहीं है, ठीक है, वंशहीन हो गया, मेरे नाखून और दांत भी गल गए हैं। तब किसी धार्मिक आदमी के कहने पर मैं यह दान करने के लिए बैठा हूं, अतः मुझ पर विश्वास करो और यह सोने का कंगन जो है इस पर इसे दान के रूप में स्वीकार करो। चलिए हम लोग आते हैं आगे।
क्वेश्चन है तेरह, विश्व शांति के लिए हमें क्या करना चाहिए? विश्व शांति के लिए हमें क्या करना चाहिए? तो देखिएगा, विश्व में क्या करना चाहिए, विश्व में शांति के लिए हमें क्या करना चाहिए? तो देखिएगा, करा विश्व शांति के लिए हमें तमाम उपदेशों को अपने जीवन में उतारना चाहिए। जो भी लोग बहुत बड़े बड़े लोग, जैसे स्वामी दया, स्वामी विवेकानंद हो गए, महात्मा गांधी, बहुत सारे जो लोग हैं, इन्होंने अपने तमाम उपदेशों को देकर हमें चले गए। तो कह रहा उनके तमाम उपदेशों को हमें अपने जीवन में उतार कर उस, उनका पालन करना चाहिए। हृदय में प्रेम, परोपकार और सहिष्णुता और मित्रता का भाव रखना चाहिए। वैर को भूलकर शांति स्थापित करनी चाहिए। वैर को भूलकर ही हमें शांति स्थापित करनी चाहिए। वैर से कभी वैर का मेल नहीं हो सकता। चलिए चलिए देखते हैं हम लोग चौदहवां नंबर क्वेश्चन करा, आत्मा का स्वरूप क्या है? आत्मा का स्वरूप क्या है? तो कह रहा है क्या, आत्मा शोक रहित है। आत्मा को कभी दुख नहीं होता है। दुख हमारे शरीर को होता है, ना कि आत्मा को। ठीक है, आत्मा जो है शोक रहित है। कह रहा है यह अणु से भी छोटा है, यानी छोटा से भी छोटा है। ठीक है, और महान से भी महान है, यानी अणु से भी छोटा है और महान से भी महान है। कह रहा है यह मनुष्य की महान आत्मा में अवस्थित है। आत्मा जो होता है मनुष्य की महान आत्मा में आत्मा अवस्थित होता है। इसका अर्थ समझ पाना आम आदमी के वश में नहीं है, क्योंकि यह आम आदमी से परे है, यह आदमी, यह आम आदमी के दिमाग से बाहर है। चलिए आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर पंद्रह में। क्वेश्चन पंद्रह में कह रहा महान लोग संसार रूपी सागर को कैसे पार करते? जो महान लोग होते हुए संसार का जो कह रहा है कि महान लोग संसार रूपी सागर को कैसे पार करते? तो देखिएगा, कह रहा है कि महर्षि वेद व्यास कहते हैं कि महर्षि वेद व्यास जिन्होंने महाभारत की रचना की थी और साथ ही साथ आपका मंगलम पाठ जो है संस्कृत का पहला उसकी भी रचना की थी। तो कह रहा है क्या, महर्षि वेद व्यास कहते हैं कि संसार में ज्ञानी और अज्ञानी दोनों तरह के लोग रहते हैं। ठीक है, कह रहा है कि महान लोग, कह रहा है कि देखिए महान लोग संसार की माया को समझकर धीरे धीरे मृत्यु को पार कर जाते हैं। देखिए महान लोग जो होते हैं वो संसार की इस माया को समझकर धीरे धीरे मृत्यु को पार कर जाते हैं, लेकिन जो अज्ञानी लोग होते हैं वो बिना सोचे समझे किसी पर विश्वास कर लेते हैं और धोखा खा जाते हैं। ठीक है, तो कह रहा है क्योंकि संसार रूपी सागर को पार करने का सबसे सुगम रास्ता है, तो आपको किसी पर विश्वास करने से पहले दस बार सोचना चाहिए। चलिए यही इसका अर्थ होता है। आगे हम लोग बढ़ते हैं, क्वेश्चन सोलह में हम लोग आते हैं। क्वेश्चन सोलह में कह रहा उपनिषद, कह रहा है क्या देखिएगा, उपनिषद के आध्यात्मिक ग्रंथ को क्या कहा, उपनिषद को आध्यात्मिक ग्रंथ क्यों कहा गया, यानी उपनिषद को हम आध्यात्मिक ग्रंथ क्यों कहा, क्यों कहा गया। तो आइए देखते हैं हम लोग। कह रहा उपनिषद आत्मा और परमात्मा के बीच की कड़ी है। उपनिषद जो है आत्मा और परमात्मा के बीच की कड़ी है, यानी संबंधों की जानकारी कौन देता है, उपनिषद देता है। कह रहा है क्या देखिएगा, पूरे संसार में शांति स्थापित करने का कार्य परमात्मा का है। इस पूरे संसार में शांति स्थापित करने का कार्य किसका? परमात्मा। परमात्मा बोले तो ईश्वर, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, सभी तपस्वियों का परम लक्ष्य परमात्मा को ही प्राप्त करने का। जितने भी तपस्वी लोग होते हैं सभी का परम लक्ष्य होता है कि वो इस ईश्वर को यानी परमात्मा को प्राप्त कर पाए। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, कह रहा है क्या, जिसका मार्ग उपनिषद की ओर, कह रहा है जिसका मार्ग उपनिषद की ओर से ही आता है, अतः हम कह सकते हैं कि उपनिषद एक आध्यात्मिक ग्रंथ है। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह में। क्वेश्चन नंबर सत्रह में कह रहा है क्या, भारत महिमा पाठ का वर्णन करें। भारत महिमा पाठ का वर्णन करें। तो आइए हम लोग देखते हैं, कह रहा भारत एक प्राकृतिक सौंदर्य स्वर्ग से बढ़कर है। भारत जो है प्रकृति का सौंदर्य से बढ़कर है, ठीक है। कह रहा यह देवताओं एवं ऋषियों ऋषियों एवं मुनियों की भूमि है। हमारा जो भारत है, यह भारत जो है हमारा, कह रहा यह देवताओं एवं ऋषियों एवं मुनियों की भूमि है। चलिए यहाँ कह रहा देखिएगा, देवता भी यहाँ बार बार जन्म लेना चाहते हैं। देवता भी यहाँ बार बार जन्म लेना चाहते हैं। यह स्वर्ग और मोक्ष देने वाली धरती है। भारत जो है स्वर्ग और मोक्ष देने वाली धरती है। यहाँ पर देवता भी बार बार जन्म लेना चाहते हैं। चलिए आगे कह रहा देशभक्ति। देखिए देशभक्ति यहाँ हर नागरिक में बसा हुआ है। देशभक्ति यहाँ के हर नागरिक में बसा हुआ है। अतः देखिए हम भारतीय वसुदेव कुटुंबकम में विश्वास करते हैं। कृष्ण देखिए वासुदेव कृष्ण को कहा गया है, ठीक है। कह रहा है कि हम भारतीय वासुदेव कुटुंबकम मतलब अतिथि देवो भवा, यानी अतिथि को देव के रूप में हम लोग मानते हैं, इसमें भी विश्वास करते हैं। अतः हमारा देश सबसे महान देश है। अतः हमारा देश सबसे महान देश है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं अठारहवां क्वेश्चन में। कह रहा है भारत महिमा पाठ के आधार पर भारत भूमि कैसी है। भारत महिमा के पाठ के आधार पर भारत भूमि कैसी है। तो आइए देखते हैं। कह रहा है भारत अति पवित्र देश है। भारत क्या है? अति पवित्र देश है। कह रहा है कि यहाँ की भूमि पूज्य और ममतामयी है। यहाँ की जो भारत की भूमि है पूज्य है और ममतामयी है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। यहाँ विभिन्न यहाँ विभिन्न जाति और धर्म के लोग एक साथ मिलजुल कर रहते हैं। यहाँ देखिए हमारे इस भारत में बहुत सारे बहुत नाना प्रकार यानी अनेक प्रकार के जातियां और अनेक प्रकार के धर्म भी है, लेकिन सब आपस में एक, एक मिलजुल कर रहते हैं। यहाँ हर करा यहाँ का हर देशवासी अपनी मातृभूमि के लिए अपनी जान तक देने को तैयार रहता है। बिल्कुल सही बात है, हमारे इस देश में जितने भी लोग हो, किसी धर्म के हो, किसी भी जात के हों, करा अपनी मातृभूमि के लिए अपनी जान तक देने के लिए तैयार रहते हैं। चलिए हम लोग आगे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन उन्नीस में कह रहा है क्या, देवता लोग भी किस देश का गुणगान करते हैं और क्यों? देवता लोग भी इस देश का गुणगान करते हैं और क्यों? तो चलिए कहता है, उत्तर देखिएगा। कह रहा है क्या, देवता लोग भारत का हमेशा गुणगान करते हैं। देवता लोग जो हैं हमेशा भारत का गुणगान करते हैं, क्योंकि यहाँ की धरती स्वर्ग और मोक्ष देने वाली है। यहाँ की जो भारत की धरती है स्वर्ग और मोक्ष देने वाली धरती है। कह रहा भारत में जन्म लेने पर, कह रहा है कि देखिएगा, ईश्वर को देखिएगा, यहाँ की धरती हो गया, देखिए, ईश्वर को प्राप्त करने का पहला मार्ग भारत से ही है। ईश्वर को अगर आप प्राप्त करना चाहते हैं तो यह पहला रास्ता यानी पहला जो मार्ग है वो भारत से ही है। करा भारत में जन्म लेने जन्म लेने को भगवान भी तरसते हैं। भारत में जन्म लेने को भगवान भी तरसते हैं। यह धरती मोक्षदायनीय है, यह धरती जो है मोक्षदायनीय है। चलिए, यानी मोक्ष देने वाली है। अगला क्वेश्चन की ओर हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन 20 में हम लोग आते हैं विद्यार्थी, करा नीति श्लोक पाठ के आधार पर स्त्रियों की क्या विशेषता है? नीति श्लोक पाठ के आधार पर स्त्रियों की क्या विशेषताएं हैं? तो देखिएगा, स्त्रियां घर की लक्ष्मी होती है, स्त्रियां घर की लक्ष्मी होती है, ठीक है, वह सर्वदा पूजनीय होती है। स्त्रियों की हमें हमेशा सम्मान करना, हमें हम लोगों को हमेशा सम्मान करना चाहिए, ठीक है, क्योंकि वह हमेशा सर्वदा पूजनीय होती है, ठीक है। वह सौभाग्यशाली होती है और वह सौभाग्यशाली होती है, घर को प्रकाशित करने वाली एक पुण्यमयी होती है। स्त्रियां जो होती है घर को प्रकाशशाली करने यानी प्रकाश की ओर ले जाने वाली पुण्यमयी होती है। अतः हमें अतः हमें विशेष रूप से इसकी रक्षा करनी चाहिए, ठीक है। चलिए हम लोग आगे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलिए तो विद्यार्थी आज के लिए हम बीसी क्वेश्चन को रखते हैं, फिर इसका नेक्स्ट पार्ट हम बहुत जल्द ही आपको अपलोड कर दिया जाएगा। इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास शेयर करें ताकि वो भी इस वीडियो का लाभ उठा सके। यह वीडियो आपके लिए भी भी आई साबित हो सकता है 2000 मिशन 22 के लिए। अगर आप 2022 में एग्जाम देना चाहते हैं तो यह वीडियो आपके लिए ही बनाया गया है, क्योंकि इस वीडियो में हमने सब जितने भी आपको टॉपिक दिया गया है उस टॉपिक से मेन मेन क्वेश्चन को निकाल कर आपके सामने रखा है, ठीक है विद्यार्थी। मिलते हैं अगले वीडियो में। चैनल को अपने शेयर भी करना है और साथ में लाइक वीडियो को करें ताकि हमारा हौसला बढ़े और हम इसी तरह अच्छे अच्छे वीडियो आपके लिए लाते रहें। जय हिंद।